हेलो बच्चों, यहाँ पे हम शेप सीखेंगे। तो शेप सीखने का बहुत ही आसान तरीका है। ये कौन सा शेप था? पेंटागोन था, तो ये पेंटागोन में जाएगा। अब ये क्या है? हेक्सागोन है, तो यह हेक्सागोन में ही जाएगा। ओके, और स्क्वायर स्क्वायर में जाएगा। ठीक है, ये स्क्वायर है, स्क्वायर में स्क्वायर में जाएगा। ये है पेंटागोन, तो पेंटागोन वाली टेबल पे जाएगा। ये पेंटागोन है, डॉग हाउस भी। ओके, और ये हेक्सागोन है। ये वॉच जो है स्क्वायर है, स्क्वायर में जाएगी। अब ये जो टेंट है ये पेंटागोन है, तो ये पेंटागोन में ही जाएगा। ओके, ये हेक्सागोन में जाएगा, हेक्सागोन शेप है ये, और इसका शेप है स्क्वायर, पिलो का शेप भी है स्क्वायर, और ये जाएगा हेक्सागोन में। तो देखा बच्चों कितना आसान है शेप सीखना। इस तरीके से आप घर पे सीख सकते हैं। हेलो बच्चों, अब हम सीखेंगे बिग एंड स्मॉल का कॉन्सेप्ट। तो बताइए ये कुकुम्बर क्या है? बिग है, तो ये बिग वाली कैट की प्लेट में जाएगा। ये स्मॉल है तो स्मॉल वाली कैट के प्लेट में जाएगा। अब ये स्मॉल बॉटल है, अगर हम बड़ी कैट के प्लेट में डालेंगे तो वो नहीं जाएगा, बिकॉज क्योंकि ये बिग में बिग जाएगा। तो हम क्या करेंगे, बिग में बिग को ले जाएंगे बिग कैट के पास और स्मॉल बॉटल को स्मॉल कैट कैट के पास लेके जाएंगे। अब ये अनियन बिग में जाएगा और ये वाली अनियन स्मॉल है। ओके, अब बताइए ये, ये बिग है तो स्मॉल है, वो ये बिग में बिग, बिग का बिग में जाएगा, स्मॉल का स्मॉल में जाएगा। ठीक है, दिस इज स्मॉल, स्मॉल में जाएगा स्मॉल कैट के पास, और ये बिग है तो बिग कैट के पास जाएगा। अब यहाँ पे चीज़ बिग है तो बिग की प्लेट में जाएगा और ये स्मॉल है तो स्मॉल कैट की प्लेट में जाएगा। तो इस तरीके से हम सीखेंगे big and small. Okay, big मतलब जो चीज़ बहुत बड़ी है वो बड़ी कैट के पास जाएगी, जो चीज़ छोटी है वो छोटी कैट के पास जाएगी। तो ये बर्गर स्मॉल है, स्मॉल प्लेट में जाएगा। ये बर्गर बिग है तो बिग प्लेट में जाएगा।